Hey guys this is Ravan welcome to RAONESTOCKMARKET. तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले एक मल्टी बैगर स्टॉक के बारे में, जिसका नाम है KPIT Technologies Limited। KPI ने अभी अभी अपने क्वार्टर फोर के नतीजे पेश किए और जैसे ही नतीजे पेश किए आप लोग चेक कर सकते हैं स्टॉक के प्राइस में बड़ी जंप देखने के लिए मिल रही है। तो बहुत ही शानदार यहाँ पे रिजल्ट है KPI Technologies के साथ और इसके साथ कंपनी ने अनाउंसमेंट किया है बहुत ही तगड़ा और बड़ा डिविडेंड। तो डिविडेंड का अमाउंट क्या है वो भी चेक करने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो जैसे कि आप लोग चेक कर सकते हैं कंपनी ने अभी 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 चार डॉक्यूमेंट अपलोड किए हैं बीएसई की वेबसाइट के ऊपर। तो आप लोग भी जाके यहाँ पे रिजल्ट पूरे आराम से पढ़ सकते हैं। तो एक जस्ट ओवरव्यू कर लेते हैं एग्जैक्टली कंपनी को कितना प्रॉफिट हो चुका है। तो जो भी आंकड़े आप लोगों को यहाँ पे दिख, दिख रहे हैं यहाँ पे, अ, रिजल्ट शीट में, वो है मिलियंस में, मतलब बहुत बड़े बड़े आंकड़े। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं टोटल इनकम से। तो जो पहला कॉलम दिख रहा है वो है इस बार का क्वार्टर फोर का रिजल्ट है। जो मिडल कॉलम है वो है प्रीवियस क्वार्टर का यानी क्वार्टर थ्री का रिजल्ट है। और जो लास्ट कॉलम दिख रहा है वो है क्वार्टर फोर का रिजल्ट, लेकिन 2023 का यानी प्रीवियस ईयर का। तो क्वार्टर टू क्वार्टर और ईयर टू ईयर एक ओवरव्यू कर लेते हैं। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं टोटल इनकम यानी टोटल रेवेन्यू से। इसका मतलब ये रहता है कि कंपनी ने कितना बिजनेस किया है और कितना पैसा है क्लाइंट से, तो उसको टोटल इनकम कहा जाता है। तो इस बार का जो टोटल इनकम है 13,340 के आसपास है। सिर्फ तेरह हज़ार रुपये नहीं रहते, ये आंकड़ा मिलियंस में मतलब बहुत ही बड़ा है। लास्ट क्वार्टर में लगभग 12,750 के आसपास था और लास्ट ईयर के क्वार्टर फोर में था लगभग 10,230 के आसपास है। तो आप लोग चेक कर सकते हैं सीधा यहाँ पे ईयर टू ईयर यहाँ पे जंप देखने के लिए मिल रही है और क्वार्टर टू क्वार्टर भी यहाँ पे कंपनी का जो टोटल इनकम है उसमें बहुत ही बड़ी जंप देखने के लिए मिल रही है। एक बहुत ही अच्छा साइन है, एक मिड कैप का, अ, में आने वाली कंपनी है, फिर भी अपने टोटल इनकम को कंपनी बढ़ा रही है। अब जान लेते हैं एक्सपेंसेस यानी खर्चे के बारे में, यानी कि कंपनी ने बिजनेस चलाने के लिए कितने खर्चे किए। तो अलग-अलग टाइप के खर्चे रहते हैं, जैसे कि ट्रांसपोर्ट का खर्चा रहता है या फिर जो एम्प्लॉय की सैलरी इसमें गिना जाता है। तो इस बार का जो टोटल खर्चा है वो है 11,000 के आसपास। लास्ट क्वार्टर में था लगभग 10,640 के आसपास और लास्ट ईयर के क्वार्टर फोर में था लगभग 8,880 के आसपास। तो यहाँ पे आप लोग चेक कर सकते हैं क्वार्टर टू क्वार्टर भी खर्चे यहाँ पे बढ़ गए और ईयर टू ईयर भी खर्चे बढ़ते हुए दिख रहे। देखिए कंपनी का टोटल इनकम बढ़ा है मतलब खर्चे भी बढ़ते हैं, आप लोगों को पता रहेगा, क्योंकि बिजनेस को एक्सपांड करने के लिए खर्चे तो करने पड़ेंगे। ये तो गए टोटल एक्सपेंसेस के बारे में। आप जान लेते हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट पैरामीटर जो है टोटल नेट प्रॉफिट, यानी टोटल इनकम से टोटल एक्सपेंसेस माइनस करने के बाद कंपनी के हाथ में कितना पैसा बच रहा है उसको कहा जाता है टोटल नेट प्रॉफिट। तो यहाँ पे हाईलाइट कर रहा हूँ, प्रॉफिट फॉर द पीरियड लिखा है, आप लोग चेक कर सकते हैं। तो इस बार का जो टोटल नेट प्रॉफिट है वो है 1650 मिलियन के आसपास। लास्ट क्वार्टर में था लगभग 1560 और लास्ट ईयर के क्वार्टर फोर में था लगभग 1115। तो आप लोग चेक कर सकते हैं कंपनी का जो क्वार्टर टू क्वार्टर और ईयर टू ईयर जो टोटल नेट प्रॉफिट है उसमें जंप देखने के लिए मिल रहे हैं। तो बहुत ही अच्छा साइन है क्योंकि टोटल नेट प्रॉफिट बढ़ना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो ओवरऑल जो रिजल्ट है बहुत ही अच्छे है KPIT Technologies के। अब जान लेते हैं डिविडेंड का अमाउंट। तो जो कंपनी ने डिविडेंड दिया है वो है लगभग चार रुपये साठ पैसे के आसपास है। बहुत ही शानदार डिविडेंड दिया है पर इक्विटी शेयर। अभी तक इसका रिकॉर्ड डेट अनाउंसमेंट किया नहीं है, आने वाले समय में रिकॉर्ड डेट सेट किया जाएगा। तो देखा जाए तो जो ओवरऑल रिजल्ट और डिविडेंड बहुत ही अच्छा पेश किया है KPIT Technologies ने। ये तो था आज का यहाँ पे वीडियो KPIT Tech के लिए। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर सकते हैं और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर सकते हैं।